तो चलिए Class 12th वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उन सभी का monthly exam यहाँ पे स्टार्ट हो गया है मई वाला, ठीक है बाबू। तो चलिए ये आपका यहाँ पे physics का ये आपका पेपर है, ठीक है। ये आपका विषय कोड 117 है और समय आपको एक घंटा तीस मिनट का होगा एग्जाम, ठीक है, जिसमें से आपका कितना 50 नंबर का रहेगा बाबू, ठीक है। और देखिए जो ऑब्जेक्टिव आपको दे रहे हैं, ठीक है, देख लीजिए physics का ये एकदम वायरल प्रश्न है, ये एकदम ओरिजिनल रहेगा, 100% जाइए और एग्जाम में फोड़ कर आइए, ठीक है। और 30 ऑब्जेक्टिव इसमें है। देखिए कि एक प्रश्न 1 से 30 तक के प्रत्येक प्रश्न के साथ 4 विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से एक सही का उत्तर करना चयन करना है और किन्हीं 25 प्रश्न का यानी 30 ऑब्जेक्टिव रहेगा बाबू, उसमें से आपको 25 का ही आंसर देना है, ठीक है, 25 ऑब्जेक्टिव का ही आपको उत्तर देना है। चलिए आपको पहला ऑब्जेक्टिव, पहला प्रश्न दिखाते हैं, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न है कि आवेशीय पृष्ठीय आवेश, ठीक है, पहला प्रश्न कि पृष्ठीय आवेश घनत्व का एसआई मात्रक क्या होता है। तो यहाँ पे बिल्कुल याद रखिएगा कि पृष्ठीय आवेश घनत्व का एसआई जो मात्रक होता है वो coulomb into one metre square होगा, वन बाई मीटर स्क्वायर हो जाएगा, यानी option number D for Devsena is the right answer. चलिए <clears throat> चलिए दूसरा नंबर है, तेजी से आप लोग क्या कीजिए याद कर लीजिए, लिख लीजिए, नहीं तो वीडियो कभी भी डिलीट हो सकता है बाबू। चलिए क्योंकि 100% ये ओरिजिनल प्रश्न पत्र है और इसी तरह हर एक वीडियो को आपको देंगे, हर एक सब्जेक्ट का मिलेगा। दूसरा नंबर है कि एप्सिलॉन नॉट का मान क्या होता है, एप्सिलॉन जीरो का मान क्या होता है। तो यहाँ पे बिल्कुल याद रखिएगा बाबू, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा eight point eight five into ten the power minus बारह फैराड प्रति metre, option number A is the right answer. चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आप सभी के सामने कि आवेश क्यू से आर दूरी पर विद्युतीय तीव्रता के मान के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है। तो जो इसका मान का होगा बाबू वो होगा वन ई बराबर one by four pi epsilon naught by Q by R square is the right answer, option number B. चलिए 4 नंबर प्रश्न आपके सामने है कि किसी गोलीय, किसी गोलीय पृष्ठ के अंदर यदि क्यू आवेश रख दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ, पृष्ठ से निकलने वाला विद्युत फ्लक्स के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है। तो यहाँ पे बिल्कुल ही 4 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, Q by epsilon naught, option number B. चलिए 5 नंबर है कि यहाँ पे विद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति में विद्युत विभव का व्यंजक क्या होता है। तो चलिए यहाँ पे देखिए 5 नंबर कहाँ, देखिए इसका जो होगा 5 का आंसर बाबू वो होगा शून्य होता है, ठीक है, वो शून्य होगा। चलिए 6 नंबर प्रश्न है कि आवेशित, आवेशित संधारित्र पर संग्राहक पट्टिका और संघनक पट्टिका के आवेशों का जो योग होता है वो योग का जो मान होता है वो शून्य होता है, जीरो होता है, इज द राइट आंसर।
चलिए सेवन नंबर प्रश्न है, आवेश का बीमा क्या होता है? मेरे साथी आप लोग याद रखिएगा, आवेश का जो बीमा होता है वो ए टी स्क्वायर होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में किस राशि का मात्रक वोल्ट बटा मीटर होता है? मतलब बी भाई एम किसका होता है बाबू? तो ये आप सभी को पता होगा, विद्युत क्षेत्र का होता है, यानी option number D will be the right answer. चलिए नाइन नंबर प्रश्न की आपेक्षिक परावैद्युतता का मात्रक क्या होता है? हम तेजी से करते हैं, इसका इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, इनमें से कोई नहीं। चलिएगा, दो समान संधारित सी वाले संधारित्र को समांतर क्रम में जोड़ने पर उसकी समतुल्य धारिता क्या होती है? तो यहाँ पे दो अगर सम, समान साधिरता सधा दो समान धारिता रहेगा और सी संधारित्र को समांतर क्रम में, तो आपको पता है जी कि समांतर क्रम में जो जोड़ा जाता है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, टू सी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिएगा अगला ग्यारह नंबर है कि म्यू अपवर्तनांक तथा ए प्रिज्म कोण वाले पतले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण क्या होता है? तो यहाँ पे ग्यारह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, mu minus one into A. चलिए सूर्य के प्रकाश का वर्णक्रम क्या होता है? तो देखिए सूर्य का जो प्रकाश का वर्णक्रम होता है मेरे साथी वो होता है सतत, ठीक है, वो एक सतत होता है। अगला प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं कि समा सामान्य संयोजन समायोजन के लिए खगोलीय दूरदर्शक की आवर्धन क्षमता क्या होता है? तो देखिए समान समायोजन के लिए जो खगोलीय दूरदर्शक की आवर्धन क्षमता होती है वो होती है मेरे साथी एफ जीरो बटा एफ ई, यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर होगा। चलिए चौदह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो देखिए हीरा का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है और इसका होता है टू पॉइंट फोर टू यहाँ पे होता है, ठीक है, याद रखिएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि फ्रिंज, फ्रिंज की चौड़ाई के लिए निम्नलिखित में कौन सूत्र सही है? तो देखिए फ्रिंज का अगर चौड़ाई आपको ज्ञात करना है मेरे प्यारे, तो इसका फॉर्मूला होता है बीटा बराबर डी लेमडा बाई डी, यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए सोलह नंबर प्रश्न है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है? मेरे साथी गण आप सभी लोग को पता होगा कि एक प्रकाश वर्ष होता है नाइन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर पंद्रह मीटर, यहाँ पे बिल्कुल ही ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए सत्रह नंबर है कि निम्नलिखित में कौन लेंस मेकर सूत्र है? तो देखिए बाबू लेंस मेकर सूत्र कहेगा तो यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए ठीक है, अगला प्रश्न है, तेजी से करा रहे हैं जी। चलिए कि निम्नलिखित में कौन पानी के अपवर्तनांक के लिए सही है? तो देखिए याद रखिएगा कि पानी का अपवर्तनांक का लिए जो सही होगा वो हो जाएगा म्यू बराबर वन पॉइंट थ्री थ्री होता है, ठीक है। पानी का अपवर्तनांक कितना होता है तो वन पॉइंट थ्री थ्री होता है। चलिए और अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं कि उन्नीस नंबर है कि सामान्य आँख के दृष्टि के लिए स्पष्ट दूरी की न्यूनतम, तो देखिए आप लोग नहीं पढ़े थे, टेंथ में भी ये पढ़े थे बाबू, तो आंसर दीजिएगा जी, पच्चीस सेंटीमीटर होता है न्यूनतम स्पष्ट दूरी का, ठीक है। उसके बाद बीस नंबर प्रश्न क्या, निम्नलिखित में कौन कुशी का समीकरण है? तो देखिए कुशी का समीकरण पूछ रहा है बाबू, तो यहाँ पे बीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, म्यू बराबर A plus B by lambda square. चलिए इक्कीस नंबर है, निम्नलिखित में कौन प्रकीर्णित प्रकीर्णित प्रकाश की तीव्रता आई और प्रकाश के तरंग दैर्ध्य लैम्डा के लिए सही है? तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर मेरे साथी का ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही उत्तर होगा। चलिए बाईस नंबर है, कहाँ गया जी, बाईस नंबर है, निम्नलिखित में कौन प्रकाश के लिए माध्यम के बदलने से नहीं बदलता है? तो देखिए अगर यहाँ पे जो नहीं बदलता है बाबू वो क्या होता है जी, एक मिनट कहाँ गया, यहाँ पे रुक जाइए एक मिनट, तो यहाँ पे <clears throat> आवृत्ति नहीं बदलता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अगला है तेईस नंबर, निम्नलिखित में कौन संबंध सही है? तो देखिए तेईस का ऑप्शन नंबर मेरे प्यारे ऑप्शन नंबर एक कालांतर बराबर two pi by lambda into पाथांतर हो जाएगा। चलिए अगला है चौबीस नंबर, कौन विनाशी व्यतिकरण के लिए सही है? तो देखिए चौबीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कालांतर बाई टू एन पाई हो जाएगा। एक मिनट, चलिए निम्नलिखित में कौन, अगला प्रश्न है बाबू, निम्नलिखित में कौन प्रकाश के रंग के लिए मुख्य कारण है? तो पच्चीस का ऑप्शन नंबर तरंग दैर्ध्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर, निम्नलिखित में कौन आवेश आवेश रहित है, यानी उसमें आवेश नहीं रहता है? तो छब्बीस का ऑप्शन नंबर सी फोटोन कण हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आपको पच्चीस का ही आंसर देना है, लेकिन आपको हम तीस तीसों का आंसर दे रहे हैं, ठीक है। निम्नलिखित में किसे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मापा जाता है? तो सत्ताईस का ऑप्शन नंबर ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है, ई बराबर, ठीक है, ई भी होता है। अगला प्रश्न है बाबू, निम्नलिखित में कौन फोटोन की ऊर्जा के लिए सही है? तो फोटोन की ऊर्जा के लिए यहाँ पे H C by lambda option number B हो जाएगा। चलिए उनतीस नंबर है कि तरंग तरंग संख्या किसके बराबर होता है? तो तरंग संख्या जो होता है वन बाई लेमडा के बराबर होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए। चलिए और लास्ट क्वेश्चन है बाबू, निम्नलिखित में कौन संबंध नाभिक की त्रिज्या के लिए सही है? तो नाभिक की त्रिज्या के लिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो चलिए तीसों का आपका ऑब्जेक्टिव दे दिए हैं, जितना हो सकता है आपको शेयर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और सभी सब्जेक्ट के लिए यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए।